फ्रेंड्स, अगर आप कोई स्पेसिफिक रेस्टोरेंट आप ऑन करते हैं, आपके रेस्टोरेंट के लिए बीइंग ए बिजनेस ओनर आप फेसबुक में इंस्टाग्राम पे ऐड रन करना चाहते हैं, या फिर डिजिटल मार्केटर के हिसाब से आप किसी स्पेसिफिक रेस्टोरेंट के लिए फेसबुक इंस्टाग्राम पे आप ऐड रन करना चाहते हैं, तो आप ऐड कैसे रन करें, आपका ऐड ऑब्जेक्टिव्स क्या हो, या फिर आप आपके जो target audience है उन तक आप कैसे पहुंचे। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आपका जो फेसबुक या इंस्टाग्राम ऐड है उसको आप प्रॉफिटेबल कैसे करें, ये सारे स्ट्रेटेजी आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। एक एग्जाम्पल देता हूँ। मान लीजिए कि आप जो है फूड बेचते हैं, जोमाटो, स्विगी, उबर ईट्स, इस टाइप के मतलब जो ऐप्स है ऑनलाइन आप फूड डिलीवर करते हैं, यानी आपका रेस्टोरेंट कहाँ पे है और आप ये सारे जो ऐप्स है उसके थ्रू में आप फूड डिलीवर करवाते हैं, तो इसको भी इस वीडियो में हम कवर करेंगे। उसके अलावा अगर मान लीजिए कि आपके वहाँ पे ब्रेकफास्ट का स्पेशलिटी है या फिर लंच का स्पेशलिटी है, डिनर का स्पेशलिटी है, उस टाइप के अगर रेस्टोरेंट है तो भी आपको इस वीडियो में आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। या फिर मान लीजिए कि कोई आपका सी फूड स्पेशलिटी है, फॉर एग्जाम्पल आपसे श्रिम्प या फिर लॉबस्टर या फिर मान लीजिए कि और कुछ सी फूड का आपका स्पेशलिटी है जैसे क्राब है, तो उस टाइप के स्पेशलिटी है, तो भी आपको इस वीडियो में बेनिफिट मिलेगा। उसके साथ साथ जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है वो है फास्ट फूड। एग्जाम्पल मान लीजिए कि आप पिज्ज़ा आप बनाते हैं, आपसे बर्गर बनाते हैं या फिर आप सैंडविच बनाते हैं, तो इस टाइप के अगर आपका रेस्टोरेंट है जिसको हम फास्ट फूड रेस्टोरेंट बोलते हैं, टेकअवे सर्विस वगैरह होता है, तो उसका भी स्ट्रेटेजी हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। उसके साथ साथ सबसे इम्पोर्टेंट जो मोस्ट ऑफ द रेस्टोरेंट जो है प्रॉफिट नहीं कर पाते हैं, लॉस करते हैं, जिसको फाइन डाइन रेस्टोरेंट बोलते हैं, या कोई स्पेसिफिक कैटेगरी में एग्जांपल से नॉर्थ इंडियन रेस्टोरेंट या फिर मान लीजिए कि कोई स्पेसिफिक कुजिन्स हो गया, Japanese cuisine, Chinese cuisine, Mexican cuisine, Indian cuisine, तो ये सारे चीज़ें का डिटेल स्ट्रेटेजी हम ये वीडियो में कवर करेंगे। यानी फेसबुक इंस्टाग्राम में आपको ऐड रन करना है और आपका जो रेस्टोरेंट बिजनेस को प्रॉफिटेबल करना है, तो इस वीडियो से आपको बहुत हेल्प मिलने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। रेस्टोरेंट एंड कैफे के लिए फेसबुक ऐड हमें कैसे रन करना है, उसका डिटेल टारगेटिंग कैसे करना है, पूरे के पूरे स्ट्रेटेजी कैसे होगा, आज आपको ये पांच स्टेप पे बताने वाला हूं। मेरे स्क्रीन पे जो आप देख पा रहे हैं स्टेप क्या क्या होंगे, पहले मैं आपको बताऊंगा कि आपका ऐड के ऑब्जेक्टिव्स जो हम फेसबुक में इंस्टा में जो हम ऐड रन करते हैं उसका ऑब्जेक्टिव्स का स्ट्रेटेजी क्या होगा, यानी राइट ऑब्जेक्टिव्स क्या होगा रेस्टोरेंट और कैफे वाले बिजनेसेस के लिए।
सेकंड रहेगा कि हम हमारे जो फेसबुक या इंस्टाग्राम के जो ऐड है, हाँ, उसके लिए हमारा target ऑडियंस कौन होंगे, यानी किन लोगों को हम एड्स दिखाएंगे। थर्ड ये होगा कि हमारे जो रेस्टोरेंट या कैफे का जो ऐड होगा उसका क्रिएटिव्स कैसे होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपका सक्सेस इस पे बहुत हद तक डिपेंड करता है। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है कंपटीटर्स एड्स। अगर आप किसी भी फील्ड का आप एड रन कर रहे हैं तो आपका कंपटीटर्स का रिसर्च आपको डेफिनेटली करना चाहिए। तो वो कैसे करेंगे वो भी हम इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके बाद इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है डिटेल टारगेटिंग, यानी ये जो target ऑडियंस हम बनाते हैं उसके लिए हमें डिटेल टारगेटिंग करना होता है और ये डिटेल टारगेटिंग कैसे करना है ये मैं आपको इस वीडियो में इन डिटेल्स में बताऊंगा। यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये डिटेल टारगेटिंग के रिलेटेड मैंने पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट्स बनाया है आप सभी लोगों के लिए, आप सभी लोगों को डॉक्यूमेंट्स में शेयर करने वाला हूँ। वीडियो का एंड तक आपको बने रहना होगा। क्या बोला मैंने, वीडियो के एंड तक आपको बने रहना होगा। देखिए मैं सबसे पहले आपको डिटेल टारगेटिंग का डॉक्यूमेंट्स में दिखा देता हूँ। ये देखिए डिटेल टारगेटिंग का डॉक्यूमेंट्स आपके लिए ही बनाया हुआ है। अगर ये डॉक्यूमेंट्स मिल गया, ट्रस्ट मी, आपका किसी भी टाइप का फेसबुक एड्स रेस्टोरेंट या कैफे बिजनेस के लिए फेल नहीं होगा। सो वीडियो एंड तक देखने के बाद जो है आपको मुझे व्हाट्सअप करना है। मेरे व्हाट्सअप नंबर क्या है, eight double three nine eight one double eight double eight. ये मैंने मेरे व्हाट्सअप नंबर यहाँ पे लिख दिया। सो ये नंबर पर आपको व्हाट्सअप करना है, लेकिन कंडीशंस एक है कि आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके व्हाट्सअप करना होगा। आप मुझे सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और मुझे स्क्रीनशॉट व्हाट्सअप करें, फिर आपको ये जो डॉक्यूमेंट्स आपके लिए बनाया है वो आपको व्हाट्सअप में विद इन 24-48 आवर्स में आ जाएगा। सो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ ध्यान, ध्यान रहे। अभी जो मैं चीज़ आपको शेयर करने वाला हूँ ये हमारे पेड कोर्स का हिस्सा है। फेसबुक मास्टरी पेड कोर्स हम प्रोवाइड करते हैं, लेकिन हमारे कुछ जो सब्सक्राइबर फ्रेंड्स है उनका रिक्वेस्ट था, इसके लिए यहाँ पे हम फ्री में दे रहे हैं। तो फ्री में अगर आपको कुछ चीज़ मिल रहा है प्लीज़ उसको वैल्यू करें और एंड तक देखें, इंप्लीमेंट करें। शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट वो है फेसबुक ऐड के ऑब्जेक्टिव्स क्या होगा आपका रेस्टोरेंट एंड कैफे बिजनेसेस के लिए। सो चलते हैं फेसबुक पेज पे। आप सभी लोगों को फेसबुक एड मैनेजर पता है, है ना। एड मैनेजर पे आ जाते हैं। यहाँ पे देखिए मैं एड मैनेजर पे आ जाता हूँ। एड मैनेजर पे जब हम आते हैं उस टाइम पे हमें क्रिएट ऐड करना होता है और क्रिएट ऐड पे देखिए यहाँ पे क्रिएट कैंपेन या क्रिएट ऐड ये पॉइंट है। यहाँ पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो है कैंपेन के ऑब्जेक्टिव्स दिखाई देता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जब हम फेसबुक में इंस्टाग्राम में रेस्टोरेंट के लिए हम एड रन करेंगे तो इसमें से कौन सा एड रन करेंगे। कभी-कभी क्या होता है कि अगर हमने गलत ऑब्जेक्टिव सिलेक्ट कर लिया, कितना भी बढ़िया आपने डिटेल टारगेटिंग किया होगा, आपका ऐड फेल हो सकता है। सो इसमें सबसे जो धमाकेदार, सबसे बढ़िया जो आपके लिए जो ऑब्जेक्टिव्स है वो है ट्रैफिक वाले ऑब्जेक्टिव्स। ध्यान रहे, इस पॉइंट को लिख लीजिए, ट्रैफिक वाले ऑब्जेक्टिव्स आपके लिए सबसे बेहतरीन है। ट्रैफिक वाले ऑब्जेक्टिव्स में जैसे ही मैं माउस ओवर कर रहा हूं, आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं, नीचे देख सकते हैं मैसेंजर, इंस्टाग्राम एंड व्हाट्सअप, वो वाले आपको कॉल टू एक्शंस लेना है। क्या लेना है? ट्रैफिक वाले एड्स में मैसेंजर, इंस्टाग्राम एंड व्हाट्सअप वो लेना है पहला। और दूसरा, अगर आप ऐड रन कर रहे हैं ट्रैफिक वाले कैंपेन पे डायरेक्ट कॉल वाले आप रखें, मतलब आपके ट्रैफिक वाले कैंपेन पे किसी ने देखा, उसमें क्लिक किया तो आपके साथ वो व्हाट्सएप में उसके चैट शुरू हो गए, या फिर आपके इंस्टाग्राम पे या फिर मैसेंजर पे चैट शुरू हो गए। तो ये सबसे बढ़िया रिजल्ट देता है। सेकंड, ट्रैफिक वाले कैंपेन, लेकिन वहां पे जैसे ही बटन दबाएगा आपको सीधा कॉल लगेगा और आप फोन में बात करेंगे। तो ये सबसे बेहतरीन एड ऑब्जेक्टिव्स है रेस्टोरेंट एंड कैफे बिजनेस के लिए। समझ में आ गया? उसके बाद सेकंड ऑप्शंस में आता है ये जो अवेयरनेस वाले जो ऑब्जेक्टिव्स है, इसमें आप दो ऐड आप रन कर सकते हैं। पहला वीडियो व्यूज आप कर सकते हैं, अगर आप वीडियो वाले कुछ एड्स आप रन कर, करना चाहते हैं, जैसे आपके कोई स्पेसिफिक डिश के रिलेटेड या किसी भी टाइप का आपने वीडियो बनाए हैं आपके इस एड कैंपेन के लिए, वो कैसे होगा आगे डिस्कस करेंगे। तो वीडियो व्यूज जो है अवेयरनेस के अंदर वीडियो व्यूज और स्टोर लोकेशन, उसका मतलब आपके जहाँ पर रेस्टोरेंट है उस लोकेशन पे डायरेक्टली लोग फॉलो करके आ जाए। सो ये वाले अवेयरनेस में ये, बाकी जो है यहाँ पे एंगेजमेंट या फिर मान लीजिए कि यहाँ पे लीड्स या एप्स प्रमोशन, ये सब आपको ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे एंगेजमेंट में आप देख सकते हैं, एंगेजमेंट में कॉल्स वाले ऑप्शंस भी है, उसको आप ट्राई करना चाहेंगे कर सकते हैं। और एंगेजमेंट के अंदर भी मैसेंजर, इंस्टाग्राम एंड व्हाट्सअप भी है, उसको भी ट्राई करना चाहेंगे कर सकते हैं। लेकिन इसमें लीड जनरेशन बिल्कुल भी ना करें, इसमें ऐप्स प्रमोशन नहीं करें, सेल्स वाले नहीं करें। तो ये तीनों जो है, ये तीनों जो है, पहला preference traffic, second preference awareness, third preference जो है एंगेजमेंट। इतने में आपका फेसबुक इंस्टाग्राम का ad for restaurant and cafe business जो है कंप्लीट हो जाएगा। समझ में आ गया? पहला पॉइंट आपका एड ऑब्जेक्टिव जो है उसका स्ट्रेटेजी आपको समझ में आ गया। उसके बाद समझते हैं कि आपका target audience कौन होगा, मतलब आप किसको ऐड दिखाएंगे, ये पार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप जब आप फेसबुक में जब आप ऐड रन करते हैं, यहाँ पे हम चलते हैं, यहाँ पे एग्जाम्पल ट्रैफिक वाले कैंपेन को ले लेता हूँ। ट्रैफिक वाले कैंपेन लेने के बाद कंटिन्यू करता हूँ। ये सब आपको सेट करना आता है, इसके लिए ऐसे मैं एज्यूम कर रहा हूँ, ठीक है। कंटिन्यू करते हैं, मैनुअल कैंपेन लेके कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू करने के बाद जो है यहाँ पे जो सेकंड आर सेट लेवल है, यहाँ पे एड सेट लेवल पे जब हम आ जाते हैं, एड सेट लेवल पे यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे मैसेजिंग ऐप्स हमने सिलेक्ट किए हैं, जहाँ पे हमें लोग मैसेंजर पे, इंस्टाग्राम पे या व्हाट्सएप पे हम कनेक्ट करेंगे। तो ये जो है यहाँ पे ये एड सेट है, ठीक है। सो थोड़ा सा शायद नेट स्लो हुआ, ओके।
वेट करते हैं। चलिए मैं फिर से शुरू में शुरू से दिखा देता हूँ। सो एग्जाम्पल यहाँ पे ऑल टूल्स पे हमने क्लिक किए, क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे एड्स मैनेजर पे क्लिक किए। एड्स मैनेजर पे क्लिक करने के बाद जो है हमें क्रिएट ए कैंपेन पे जाना होगा। क्रिएट ए कैंपेन पे हमने क्लिक किए। जैसे ही क्रिएट ए कैंपेन पे हमने क्लिक किए, उसके बाद हमने ट्रैफिक वाले कैंपेन सिलेक्ट किए, ऑब्जेक्टिव सिलेक्ट किए। उसके बाद हम इसको कंटिन्यू करते हैं। जैसे कंटिन्यू करेंगे यहाँ पे हमें मैनुअल ट्रैफिक कैंपेन सिलेक्ट करना है। उसके बाद इसको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद आपको एड्स यहाँ पे तीन आपको लेयर दिखने दिखने लगेगा। एक है कैंपेन, दूसरा है एड सेट, तीसरा है एड। सो कैंपेन वाले में आपको यहाँ पे कैंपेन का नाम दे देना है। उसके बाद यहाँ पे बाइंग टाइप आपको ऑप्शन ही रखना है, एबी टेस्ट आपको ऑफ रखना है, एडवांटेज कैंपेन बजट जो है इसको आपको ऑन रखना है। और यहाँ पे ये स्पेसिफिक कैंपेन के लिए अब आपका डेली बजट सेट कर सकते हैं, hundred, two hundred, five hundred rupees, thousand rupees. Initially जब आप कैंपेन टेस्ट करें उस टाइम पे कम से कम रखें, जैसे आपका कैंपेन परफॉर्म करेगा उस टाइम पे बजट आप बढ़ा सकते हैं। सो वो आपके ऊपर है। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। उसके बाद आपको सिंपल यहाँ पे देखिए नेक्स्ट लिखा हुआ है, माउस जहाँ पे है नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आर्ट सेट पे आप आ जाएंगे। आर्ट सेट पे सबसे यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका कन्वर्जन क्या है। यहाँ पे कन्वर्जन गलत सिलेक्ट मत करना। यहाँ पे दो कन्वर्जन सबसे बेहतरीन है। एक है मैसेजिंग ऐप्स जो है, जो ऑटोमेटिक फेसबुक ने पिक किया है, ये सबसे बेहतरीन माना जाता है, जिसमें लोग आपको मैसेज करेंगे व्हाट्सएप पे या इंस्टाग्राम पे या मैसेंजर पे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दूसरा जो है कॉल। सो इसमें से पहला ये सबसे बेहतरीन है, दूसरा ये है। आप चाहेंगे तो दो अलग अलग आप एड सेट आप बना सकते हैं। एक एड सेट में आप मैसेजिंग ऐप्स रख सकते हैं और दूसरे एड सेट में आप कॉल रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं परफॉर्मेंस गोल्स जो है इसको maximum number of link clicks ये डेफिनेटली आप रखें, यही रखें maximum number of link clicks. बाकी क्या है उसको आप ध्यान मत दीजिए, है ना। उसके बाद यहाँ पे आपको देख लेना है कि आपका फेसबुक, इंस्टाग्राम ये सारे चीज़ें सिलेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ है। प्लस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे के सारे चीज़ें आपको सिलेक्ट कर लेना है। आपको यहाँ पे व्हाट्सअप, यहाँ पे मैसेंजर और यहाँ पे इंस्टाग्राम, ये तीनों जरूर सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं तीनों सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपको लगता है कि नहीं आपको इंस्टाग्राम पे चैट नहीं करना है तो उसको आप सिलेक्ट ना करें। अगर आपको लगता है कि नहीं आपको फेसबुक में आपको नहीं, आपको फेसबुक मैसेंजर में चैट नहीं करना है तो उसको सिलेक्ट ना करें। अगर आपको लगता है कि सिर्फ इंस्टाग्राम पे या सिर्फ व्हाट्सएप पे आपको कनेक्ट करना है तो उसको सिलेक्ट रखें, लेकिन किसी एक को सिलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप मैक्सिमम चाह रहे हैं तो यहाँ पे तीनों को रख सकते हैं। मेरे फेवरेट जो है, जो मैं पर्सनली प्रेफर करता हूँ वो है व्हाट्सएप। तो यहाँ पे आप चाहे आपके हिसाब से सिलेक्ट करें, मैंने तीनों सिलेक्ट करके देखिए दिखा दिया है ना। उसके बाद आपको नीचे जाना है, यहाँ पे आपको स्टार्ट डेट, अगर आप अभी इमीडिएटली ऐड चालू करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप इसमें कुछ चेंज ना करें। अगर आप इस ऐड को स्केड्यूल करना चाहते हैं, यानी कोई एक स्पेसिफिक डे पे आप चालू करना चाहते हैं, तो यहाँ पे जो है क्लिक करके आप डेट एंड टाइम आप यहाँ पे डाल सकते हैं। ये सब करने के बाद जो है मेन खेला जो है यहाँ पे है, मतलब हमारा जो सेकंड पॉइंट था, क्या सेकंड पॉइंट था यहाँ पे, सेकंड पॉइंट हमने क्या रखे थे, target audience, यानी हम किसको हमारा ऐड दिखाएंगे, ठीक है। सो जो किसको हमारा ऐड दिखाएंगे ये वाले पार्ट को आपको ध्यान रखना है। इसको मैं डिटेल में पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ। फॉर एन एग्जाम्पल आपको देखना है कि आपका रेस्टोरेंट जो है कहाँ पे है, है ना। आपका रेस्टोरेंट कोई स्पेसिफिक सिटी में होगा, कोई स्पेसिफिक टाउन पे होगा, और आपको ये ध्यान देना है कि आपका रेस्टोरेंट जो है लोकेशन पे है वहाँ पे कैसे लोग आते हैं। मान लीजिए कि हमारा रेस्टोरेंट है मुंबई में अंधेरी में, तो अगर अंधेरी में है, लोग हमें अंधेरी के नियर बाई लोकेशन से आएंगे, यानी अंधेरी ईस्ट हो या अंधेरी वेस्ट हो या विलेपार्ले हो, सेंटाक्रूज हो, खार हो, इस टाइप के नियर बाई पाँच दस पंद्रह किलोमीटर के लोकेशन से आएंगे, लेकिन पूरे मुंबई से नहीं आएंगे। फॉर एन एग्जाम्पल कोई विरार से अंधेरी नहीं आएगा, कोई चर्च गेट से अंधेरी नहीं आएगा, कोई नवी मुंबई से अंधेरी नहीं आएगा। सो ये केस में आपको ध्यान रहे, रेस्टोरेंट के जब आप एड रन करते हैं, आपका लोकेशन को आप ध्यान से सिलेक्ट करें, या फिर आप जो आपका जो किलोमीटर्स है उसको आप 5 किलोमीटर, 10 किलोमीटर, 2 किलोमीटर्स ऐसे कम से कम रेडियस सिलेक्ट करें। यहाँ लोग गलती क्या करते हैं, एग्जाम्पल पूरे मुंबई को सिलेक्ट कर लिया और पूरे मुंबई को अगर आप सिलेक्ट करोगे तो आपका ऐड जो है बेकार हो जाएगा, लोगों को दिखेगा। अब आपका रेस्टोरेंट है अंधेरी में, लेकिन पनवेल में लोगों को दिख रहा है या फिर नवी मुंबई में लोगों को दिख रहा है, तो क्या मतलब है। समझ में आ गया? मैंने ये मुंबई सिटी के हिसाब से एग्जाम्पल दिया, तो आपको आपके एरिया के हिसाब से देखना है। आप चाहेंगे मुंबई के बदले में छोटे-छोटे पिन कर सकते हैं लोकेशन को, और ये 17 किलोमीटर नहीं, इसको 5 किलोमीटर 10 किलोमीटर डिपेंड से आपके रेस्टोरेंट कितने बड़े हैं उसके हिसाब से। उसके बाद एज ग्रुप आपको क्या रखना है, रेस्टोरेंट वाले एड्स के लिए आप एज ग्रुप 23 टू 50 रखें। हमारे एक्सपीरियंस के हिसाब से सबसे ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करने वाले जो एज ग्रुप है ये यही है। आप 17 साल, 18 साल, 19 साल इसको मत रखना, क्योंकि 18, 19 साल, 20 साल वाले फिर भी पेरेंट्स के कंट्रोल में होते हैं। यहाँ पे 23 से जो है ना, 23 प्लस जो है बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, और 50 प्लस मत रखना, क्योंकि उनको अगर रेस्टोरेंट जाना है, घर में जो यंग है वो लोग डिसाइड करते हैं। तो ये जो एज ग्रुप है ये सबसे बेहतरीन है। तो लोकेशन और एज ग्रुप आपको समझ में आ गया, यानी जो पॉइंट टू हमारा था, आप ऐड जो है आपका target audience कौन होगा, एज ग्रुप आपको समझ में आ गया, लोकेशन आपको समझ में आ गया। इसको कैसे करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं लोकेशन, यहाँ पे लोकेशन देख सकते हैं, यहाँ पे इंडिया लिखा हुआ है, इसको हम कैंसिल करते हैं, इंडिया पूरे इंडिया पे नहीं दिखाना है। यहाँ पे हम क्या करते हैं, मुंबई, यहाँ पे हम मुंबई करते हैं।
देखिए मुंबई महाराष्ट्र कर रहे हैं। अब यहाँ पे क्या है देखिए मुंबई में 40 किलोमीटर रेडियस आ गया, तो इसको मैं कम से कम करके जो है ना यहाँ पे ऐसे कम कर दिया। और यहाँ पे मैं ऐसे भी कर सकता हूँ, मान लीजिए कि मुझे पूरे मुंबई में नहीं दिखाना है, मैं छोटे छोटे एरिया को जो है ना मैं टारगेट कर सकता हूँ। एग्जाम्पल मैं ड्रॉप पिन करता हूँ, ड्रॉप पिन करके जो है ना यहाँ पे बांद्रा पे को मुझे टारगेट करना है। देखिए ये बांद्रा को मुझे टारगेट करना है, ठीक है। सो यहाँ पे देखिए बांद्रा को टारगेट किया मैंने और यहाँ पे 16 किलोमीटर के बदले में मैं इसको और कम कर सकता हूँ। देखिए मैंने बांद्रा का खाली 6 किलोमीटर एरिया को मैंने टारगेट किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैप पे जो है आप जूम इन करके एक बार देख लीजिए कैसे किया मैंने। सो खाली 6 किलोमीटर रेडियस को टारगेट किया, समझ में आ गया आपको, सिर्फ 6 किलोमीटर रेडियस। जहाँ पे हम बांद्रा में हमारा मान लीजिए कि रेस्टोरेंट है, यहाँ पे बांद्रा में 6 किलोमीटर मतलब जुहू को भी इन्होंने टारगेट किया, खार को भी टारगेट किया, विलेपार्ले को भी टारगेट किया, माहिम सायन कुछ पार्ट कुर्ला, तो ये मस्त हो गया। समझ में आ गया। इसको और अगर कम करना है तो ये 6 को देखिए मैं खाली 1 किलोमीटर रेडियस को टारगेट किया। ये देखिए 1 किलोमीटर रेडियस मतलब बांद्रा वेस्ट जो बांद्रा का वीआईपी एरिया है, पाली हिल जो बांद्रा का वीआईपी एरिया है, लिंकिंग रोड बांद्रा का है, सिर्फ 1 किलोमीटर रेडियस। मतलब इसको और थोड़ा सा बढ़ाना चाहेंगे तो बढ़ा सकते हैं, एक के बदले में हम इसको 2 भी कर सकते हैं। देखिए बांद्रा में 2 किलोमीटर रेडियस को सिलेक्ट किया। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, यानी अगर आप आपका रेस्टोरेंट बिजनेस के लिए आड आप रन कर रहे हैं, 1 2 5 किलोमीटर के रेडियस आप कर रहे हैं, 15 किलोमीटर रेडियस 20 किलोमीटर रेडियस तभी करें जब आपका ब्रांड बहुत फेमस है, लोग आपके पास आने के लिए लोग इतने टाइम इतने डिस्टेंस ट्रैवल करना चाहते हैं। जैसे एग्जाम्पल बॉम्बे में मलवानी हो गया, या फिर मान लीजिए कि महेश लंचम हो गया, ये बहुत फेमस है, या दिल्ली में ओबरॉय हो गया, ये बहुत फेमस है, है ना। सो एग्जाम्पल चेन्नई में सरवना भवन हो गया। तो इस टाइप के अलग अलग फेमस के लिए लोग ट्रैवल कर लेते हैं। लेकिन अगर आपका मिड कोर या स्मॉल रेस्टोरेंट है तो आप बड़े टारगेटिंग मत करना, आपका ऐड जो है परफॉर्म नहीं करेगा। ठीक है, क्लियर हो गया। यहाँ पे आपको लोकेशन समझ में आ गया। ओके, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे मैंने आपको पॉइंट नंबर 2 जो है ये क्लैरिटी कर दिया कि आपका target ऑडियंस कौन होगा, एज ग्रुप आपको समझ में आ गया, किलोमीटर्स आपको समझ में आ गया। अब चलते हैं यहाँ पे एड क्रिएटिव्स और एक कंप्यूटर आर्ट्स, इसको हम साथ में समझेंगे, आपको बढ़िया समझ में आ जाएगा। जब आप रेस्टोरेंट बिजनेस के लिए आप एड रन करते हैं, आपका क्रिएटिव्स कैसा होगा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा आपका एड सक्सेस होगा। मतलब आपने ऑब्जेक्टिव्स आपने सही कर लिया, आपने राइट लोकेशन आपने सिलेक्ट कर लिया, राइट एज ग्रुप सिलेक्ट कर लिया, लेकिन आपके क्रिएटिव्स में मजा नहीं आ रहा है, या फिर आपने रिसर्च ही नहीं किया, आपने देखा ही नहीं कंपटीटर्स ने किस टाइप के क्रिएटिव्स रखे हैं, फिर आपका कैंपेन पूरा का पूरा फेल हो सकता है। तो एड क्रिएटिव्स और कंपटीटर्स आर्ट्स को मैं दोनों को साथ में एक्सप्लेन करूंगा। इसके लिए सबसे बेहतरीन मेरे फेवरेट टूल है वो है फेसबुक एड लाइब्रेरी। आप सब लोग को पता है, कोई सारे वीडियो में मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। और वे फेसबुक एड लाइब्रेरी में हम आ चुके हैं। यहाँ पे एक सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। बहुत सारे ऐसे ज्ञानी महापुरुष है जो बोलते हैं कि यार रेस्टोरेंट के लिए फेसबुक में एड रन करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि फेसबुक एड परफॉर्म ही नहीं करता है या फिर वो प्रॉफिटेबल नहीं है। ऐसे महापुरुष को मैं सबसे पहले दिखाना चाहता हूँ। देखिए फेसबुक एड लाइब्रेरी में खाली हमने रेस्टोरेंट के कीवर्ड्स यहाँ पे डाले हैं, सिर्फ एक ही कीवर्ड्स डाले हैं रेस्टोरेंट। और यहाँ पे इंडिया में आप देख सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड एड्स चालू है इसी स्पेसिफिक कीवर्ड्स पे। आप इमेजिन कर सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड एड्स चालू है, फिफ्टी थाउजेंड ये स्पेसिफिक कीवर्ड्स पे, ठीक है। आप देखिए नीचे नीचे आप देखेंगे कितने सारे कितने सारे एड्स चालू है, कितने सारे एड्स चालू है। अब इससे आपको क्या सीखना है, ये जो यहाँ पे जो एड्स चालू है इससे आपको क्या सीखना है। एक चीज देखिए, यहाँ पे ये कोई गुजरात का कोई रेस्टोरेंट है जहाँ पे गुजराती में लिखा हुआ है, मैं नहीं पढ़ सकता गुजराती में क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं उनका आर्ट कॉपी में क्या लिखा हुआ है और एग्जैक्टली ये कहाँ पे है दिया हुआ है, मोबाइल नंबर भी यहाँ पे डाला हुआ है। समझ में आ गया आर्ट कॉपी कैसे लिखते हैं। यहाँ पे आपको एक एग्जाम्पल मिल गया जहाँ पे मोबाइल नंबर भी दे दिया, लोकेशन भी दे दिया। उसके बाद शायद यहाँ पे इन लोग का कोई थाली फेमस है, यहाँ पे आप देख सकते हैं थाली का बढ़िया सा फोटोग्राफ्स दिया हुआ है और कॉल टू एक्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे सेंड मैसेज रखा हुआ है, इंस्टाग्राम पे सेंड मैसेज रखा हुआ है। तो ये one of the best ad के एग्जाम्पल है जिसमें जिनको थाली खाना है, पूरे फैमिली के साथ जाना है, तो ये एड देखेंगे। और जिस तरीके से इनका ये जो क्रिएटिव्स का जो प्रेजेंटेशन है तो ये ऑसम है। यहाँ पे देखिए इन्होंने जो एड दिया हुआ है, देखिए कैसे बढ़िया चीज़ है। ये गुजराती रेस्टोरेंट है, इसलिए इनके एड क्रिएटिव्स में एक क्रिएटिव्स में गुजराती में लिखा हुआ है और एक क्रिएटिव में इंग्लिश में लिखा हुआ है। सो जिन लोग को गुजराती प्यार है, गुजराती पसंद है और गुजराती में पढ़े और आ जाएंगे, और जिन लोग को आजकल बहुत सारे यंग जनरेशन है जिनको गुजराती नहीं पढ़ना आता है तो यहाँ पे इंग्लिश में भी समझ में आ जाएगा। मैसेज करके तुरंत उनसे बात कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे फ़ोन नंबर उठाए, फ़ोन किए, लोकेशन समझ में आ गया, आ गए इनके रेस्टोरेंट्स पे। तो ये इससे क्या समझ में आ गया कि यहाँ पे ऐड कॉपी क्या लिखना है समझ में आ गया, ऐड कॉपी में क्या डिटेल्स आप डाल सकते हैं वो समझ आ गया, आपके क्रिएटिव्स कैसे होना है वो समझ आ गया। ये एक एग्जाम्पल्स लिया। सिमिलरली यहाँ पे एक देखिए, ये कोई एक रेस्टोरेंट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं किस तरीके से इन्होंने इनके जो है ऐड कॉपी लिखा हुआ है और यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि रिजर्व your table, यानी अगर ये स्पेसिफिक रेस्टोरेंट पे आप आना चाहते हैं तो आपको टेबल रिजर्व करना पड़ेगा, लोकेशन इन्होंने दे दिया है, प्लस फोन नंबर दे दिया है, फोन उठाओ, बात करो, टेबल को रिजर्व करो और आ जाओ। और उसके बाद इन्होंने सबसे बढ़िया लिखा है कि इस रेस्टोरेंट को क्यों विजिट करना है, five reason, five reason why to visit. और यहाँ पे आप देख सकते हैं इनके फाइव स्पेशल डिशेस यहाँ पे दिया हुआ है। नंबर वन यहाँ पे देख सकते हैं, नंबर वन डिश यहाँ पे देख सकते हैं, नंबर टू पाया सूप करके लिखा हुआ है, नॉन वेज डिश है। यहाँ पे देखिए चिकन बिरयानी इन्होंने लिखा हुआ है नंबर थ्री पे। Number four mutton fry, number five आप देख सकते हैं एप्रिकॉट डिलाइट्स। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सीधा सेंड व्हाट्सअप मैसेज। तो यहाँ पे भी आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से इन्होंने इनका स्पेशलिटी लिखा हुआ है, कौन ऐड कॉपी क्या लिखा हुआ है, टेबल रिजर्व करना है लिखा हुआ है, एड्रेस स्मार्टली डाला हुआ है, फोन नंबर डाला हुआ है और उनके डिशेस के पिक्चर ऑसम है, है ना। तो ऐसा ही आप देखिए, ये कोई, कोई दूसरा एक बावर्ची मल्टी कुजिन रेस्टोरेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्होंने लिख दिया है कि अनलिमिटेड बीबीक्यू सेलिब्रेशन है ना, for friends and family every Wednesday and Friday. So every Wednesday and Friday में अनलिमिटेड बीबीक्यू सेलिब्रेशन है। और यहाँ पे देखिए मतलब इनके क्रिएटिव्स कैसे है। ये ऐसे ही आप इसको स्क्रॉल डाउन आप करते जाएंगे, स्क्रॉल स्क्रॉल डाउन अगर आप करते जाएंगे अनलिमिटेड एड क्रिएटिव्स आपको देखने मिलेंगे और इससे आपको बढ़िया आइडिया आपको मिल जाएगा। किसी भी देखिए कितने कितने चीज आपको देखने मिल रहा है। तो इसके बेसिस पे अगर आपको क्रिएटिव्स क्या लेना है, आपको एड कॉपी में क्या लिखना है, कॉल टू एक्शंस क्या लेना है, तो आपको यहाँ से ही आपको मिल जाएगा। क्या लिख के सर्च करना है समझ नहीं आ रहा है, सिंपल रेस्टोरेंट लिख के टाइप कर दो फेसबुक एड मैनेजर पे, सॉरी फेसबुक एड लाइब्रेरी पे, तो आपका काम हो जाएगा, आपका एड रिसर्च बढ़िया हो जाएगा। समझ में आ गया? कॉपी नहीं करने हैं आपको, इससे आपको समझ में आ जाएगा कि आपको लिखना कैसे है, क्रिएटिव्स कैसे बनाने हैं, आपका ओरिजिनल, आपका यूनिक टच आपको कंटेंट में, क्रिएटिव्स में देना है। ठीक है, पॉइंट क्या कर दिया मैंने, पॉइंट थ्री था एड क्रिएटिव्स और कंपटीटर्स एड, ये दोनों चीज को मैंने जो है ना साथ में एक्सप्लेन कर दिया। अब चलते हैं ये, ये वाले जो वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है डिटेल टारगेटिंग। अब डिटेल टारगेटिंग को ठीक से समझते हैं। डिटेल टारगेटिंग समझने से पहले आपको आपके बिजनेस को समझना होगा। यहाँ पे मैंने जो आपके लिए सीट बनाया हुआ है, यहाँ पे आप देखिए, सबसे पहले आप डिसाइड करिए कि आप ऑनलाइन फूड डिलीवर करते हैं, यानी जोमैटो, उबर, उबर ईट्स, स्विगी, इस टाइप के जो, जो, अ, मतलब फूड डिलीवरी ऐप्स है उसके थ्रू में आप फूड डिलीवर करते हैं, उस टाइप का आप रेस्टोरेंट है, तो ये वाले जो डिटेल टारगेटिंग आपके लिए बेहतरीन है। इसको सीधा कॉपी पेस्ट कर लीजिए। समझ में आ गया? पहला इंटरेस्ट मैंने क्या बताया, अगर आप ऑनलाइन फूड डिलीवर करते हैं तो ये वाले जो मैंने आपको इंटरेस्ट बना के दिया है इतने से आपका काम हो जाएगा। सो पहला इंटरेस्ट वन लिखा हुआ है।
दूसरा यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको आप समझिए इंटरेस्ट टू, यानी अगर आपका रेस्टोरेंट ऐसा है जहाँ पे आपका कोई स्पेशल ब्रेकफास्ट है या फिर आपका स्पेशल लंच है, स्पेशल डिनर है, लोग ब्रेकफास्ट के लिए या फिर लंच के लिए या फिर डिनर के लिए, जैसे कि डाइनिंग हो गया या संडे ब्रंच हो गया, इस टाइप के चीज़ के लिए अगर आपका रेस्टोरेंट फेमस है तो आपके लिए ये जो डिटेल टारगेटिंग है ये सबसे बेहतरीन है। आप इस ये जो डिटेल टारगेटिंग है इसको कॉपी कर लीजिए, सेम टू सेम आपका काम हो जाएगा। और बोलेंगे कि आपका ये सारे है, मतलब आप ब्रेकफास्ट भी देते हैं या फिर आपका लंच और डिनर भी है, प्लस आप ऑनलाइन भी आप डिलीवर करते हैं, तो आप दो आर्ट्स बना सकते हैं, दो आर्ट सेट बना सकते हैं। एक में आप ये इंटरेस्ट ले सकते हैं, दूसरे में आप ये इंटरेस्ट ले सकते हैं। समझ में आ गया। उसके बाद चलते हैं तीसरा, अगर आपका कोई स्पेशलिटी है, जैसे बहुत सारे ऐसे रेस्टोरेंट होते हैं किसमें सी फूड स्पेशलिटी होता है, किसमें मान लीजिए कि चिकन का स्पेशलिटी होता है, किसमें पॉम्पलेट का स्पेशलिटी होता है, किसमें बिरयानी का स्पेशलिटी होता है। अगर आपका कोई ऐसे स्पेशलिटी का रेस्टोरेंट है जिसके लिए लोग आपके पास आते हैं, तो आपको इस टाइप का जो है, इस टाइप का इंटरेस्ट बेस आप जो है ऐड क्रिएट कर सकते हैं। क्लियर हो गया। और अगेन ऑनलाइन में अगर आप बेचते हैं, आपका फूड डिलीवर करते हैं, तो इंटरेस्ट वन वाले जो है आप जरूर सिलेक्ट करें। उसके बाद आते हैं इंटरेस्ट फोर। इंटरेस्ट फोर बहुत ज़्यादा है, इसमें मोस्ट ऑफ द जो रेस्टोरेंट बिजनेस आ जाते हैं। अगर ये फास्ट फूड के रिलेटेड है, एग्जाम्पल आप फ्राइड चिकन बेचते हैं, पिज्ज़ा बेचते हैं या फिर बर्गर बेचते हैं, इस टाइप के अगर आपका आ, मतलब रेस्टोरेंट है, सो आप ये जो इंटरेस्ट फोर है इसको सिलेक्ट कर लीजिए। इसमें क्या है, डेफिनेटली अगर आप बर्गर, पिज्ज़ा और या इस टाइप का आप फास्ट फूड बेचते होंगे तो आप ऑनलाइन भी डिलीवर करते होंगे। ऐसे केस में आप जो ये जो पहले वाले जो दिखाया इसको भी एक दूसरा एड साइड आप बना सकते हैं। तो ऐसे केस में आपको ये इंटरेस्ट फोर आपको सिलेक्ट करना चाहिए। उसके बाद अगर आपका जो रेस्टोरेंट है आपका कोई स्पेशलिटी है cuisine wise, example Indian cuisine के लिए आप फेमस है, या फिर नॉर्थ इंडियन कुजिन आपका फेमस है, साउथ इंडियन कुजिन आपका फेमस है, या फिर continental items example Mexican cuisine है, जापानीज कुजिन है, या फिर इटालियन कुजिन है, या फिर थाई कुजिन है, ऐसे केस में आप इसको सिलेक्ट करें ये वाले इंटरेस्ट। और अगर आपको लगता है कि नहीं ये सारे के सारे आप देते हैं, तो आप ऐसे केस में एक काम करें तो आप पाँच छः आठ बना सकते हैं, पाँच छः कैंपेन बना सकते हैं। एक कैंपेन में आप ये वाले इंटरेस्ट सिलेक्ट कर लीजिए, दूसरे कैंपेन में ये वाले इंटरेस्ट सिलेक्ट करिए, तीसरे कैंपेन में ये वाले, चौथे कैंपेन में ये वाले। लेकिन अगर ये इस टाइप के पाँच छः आप करेंगे उसमें आपका बजट ज़्यादा जाएगा। आपको समझ में आ गया होगा ये जो पांच में से आप कौन से कैटेगरी में फॉल करते हैं और उसके हिसाब से जो है आपको वो उठाना है। अब ये जो मैंने आपको इंटरेस्ट बताया इसको क्या कैसे करोगे, ठीक है, चलते हैं हम यहाँ पे Facebook Ads पे थे।
फेसबुक ऐड पे यहाँ पे थे, आपको समझ में आ गया है, यहाँ पे थे हम लोग, यहाँ पे लोकेशंस को नेरो करके हमने सिलेक्ट किए थे। यहाँ पे देखिए बांद्रा लोकेशन को हमने दो किलोमीटर के रेडियस सिलेक्ट किए थे। उसके बाद डिटेल टारगेटिंग करने के लिए यहाँ पे देखिए ऑडियंस सजेशन ऑप्शनल लिखा हुआ है। तो ये जो ऑप्शनल लिखा हुआ है इसके चक्कर में लोग इसको छोड़ जाते हैं, जो फेसबुक को बेनिफिट होता है, आपका ऐड परफॉर्म नहीं करेगा, फेसबुक पैसा कमा के चला जाएगा। तो यहाँ पे ऑडियंस सजेशन पे क्लिक करें। देखिए ऑडियंस सजेशन पे क्लिक किया, जैसे ही ऑडियंस सजेशन पे क्लिक किया यहाँ पे आपको एज सिलेक्ट करने हैं। एज के लिए आपको एडिट करना होगा, जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था, आपको एज कम से कम तेईस रखना है और यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपको फिफ्टी रखना है, उसके अबव आपको नहीं रखना है। जेंडर में आप ऑल रखें, all gender, male female man woman, यहाँ पे ऑल जेंडर रखें। और उसके बाद डिटेल टारगेटिंग, यहाँ पे डिटेल टारगेटिंग पे आपको सीड कीवर्ड्स पकड़ना है, जो मैंने आपको बना के दिया उस सीड कीवर्ड को सीधा कॉपी पेस्ट करना है। एक दो आपको रैंडम एग्जाम्पल्स देता हूँ। फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पे मैं रेस्टोरेंट को कॉपी करता हूँ, रेस्टोरेंट को यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। देखिए जैसे ही रेस्टोरेंट को मैं यहाँ पे पेस्ट किया, ये देखिए यहाँ पे आ गया। लेकिन ध्यान रहे सारे के सारे इंटरेस्ट सिलेक्ट करें, इंटरेस्ट बेस सिलेक्ट करें। यहाँ पे जॉब टाइटल या एम्प्लॉय ये सब के बेस पे सिलेक्ट ना करें, बिहेवियर के बेस पे सिलेक्ट ना करें, इंटरेस्ट बेस। यहाँ पे रेस्टोरेंट डाइनिंग में सिलेक्ट करता हूँ। क्या सिलेक्ट किया? Restaurant dining. दूसरा कोई भी एक कीवर्ड्स मैं रैंडमली ले लेता हूँ। यहाँ पे देखिए स्ट्रीट फूड लिखा हुआ है तो इसको मैं रैंडमली ले लेता हूँ। कोई भी सीट कीवर्ड्स स्ट्रीट फूड मैंने सिलेक्ट किया और स्ट्रीट फूड देखिए यहाँ पे इंटरेस्ट बेस मैंने सिलेक्ट कर लिया, दो मैंने सिलेक्ट कर लिया। कोई भी और एक मैं ले लेता हूँ, यहाँ पे फ्राइड चिकन ले लेता हूँ, है ना, फ्राइड चिकन यहाँ पे इसको मैं पेस्ट करता हूँ, फ्राइड चिकन पेस्ट किया। अगेन यहाँ पे देखिए फ्राइड चिकन जो है यहाँ पे इंटरेस्ट बेस। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं तीन यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। आपको अगर नहीं समझ आता है सीधा सीधा एक एक कॉपी करे, उधर पेस्ट करे और सिलेक्ट करे, सिंपल, इतना सिंपल। पहला तरीका कि सीधा सीधा यहाँ से एक एक हम ऐसे कॉपी करेंगे, वहां पे पेस्ट करेंगे और उसको सिलेक्ट कर लेंगे, ये एक तरीका है। दूसरा तरीका, यहाँ से दो तीन जो मेन कीवर्ड्स आपने उठा लिया, उसके बाद यहाँ पे सजेशंस पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे देखिए सजेशंस पे क्लिक करें, सजेशंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे होटल एंड रेस्टोरेंट के रिलेटेड जो भी दिखाई दे रहा है, जो इंटरेस्ट बेस है, उसको एक एक सिलेक्ट कर लीजिए। एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए केएफसी रेस्टोरेंट इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है तो वो मैं ले सकता हूँ। दूसरा यहाँ पे बर्गर किंग इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है वो भी ले सकता हूँ। तीसरा यहाँ पे आप देख सकते हैं फूड एंड रेस्टोरेंट नहीं लेना है, यहाँ पे देखिए first food food and drink लिखा है, ये ले सकता हूँ, है ना। तो इंटरेस्ट बेस जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे देखिए चिकन फूड लिखा है, इंटरेस्ट बेस, इसको मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो ये इस तरीके से आप इसको सिलेक्ट करें। सो मैं आपको दो तरीका बताया, एक तो आप यहाँ से डायरेक्टली कॉपी पेस्ट करें, सबसे ईजीएस्ट तरीका है, कुछ समझने का जरूरत नहीं है। दूसरा है सीट कीवर्ड्स यहाँ से दो तीन उठा लीजिए, उठा के यहाँ पे पेस्ट करें, इंटरेस्ट बेस सिलेक्ट करें, उसके बाद सजेशंस पे क्लिक करके बाकी आप सिलेक्ट करें। लेकिन इससे गलती हो सकता है अगर आप एक्सपर्ट नहीं है तो। इसके लिए सीट मैं आपको देने वाला हूँ मेरे जो नंबर है व्हाट्सअप नंबर, ये नंबर पे आपको व्हाट्सअप करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, है ना। सो फिर आपको व्हाट्सअप पे मिल जाएगा। अगर आप हमारे पेड कोर्स का हिस्सा हो तो कोर्स के अंदर जो है ये आपको मिल जाएंगे। समझ में आ गया डिटेल टारगेटिंग कैसे करते हैं, ये समझ में आ गया। उसके बाद क्या, सिंपल आपका मान के चलो डिटेल टारगेटिंग हो गया। उसके बाद प्लेसमेंट जो है, ये प्लेसमेंट पे हमको रहने देना है। मोर पे अगर आप क्लिक करोगे या फिर आप एडिट पे अगर क्लिक करोगे, आपको मैनुअल प्लेसमेंट आता है तो मैनुअल प्लेसमेंट करें, नहीं आता है तो ये जैसा है एडवांटेज प्लस प्लेसमेंट यही रहने दे। उसके बाद आपको सिंपल नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद कैंपेन का जो लास्ट स्टेप पे हम आ जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमने कंपटीटर एनालिसिस किया था कि हमारा क्रिएटिव्स कैसे होने चाहिए, तो यहाँ आप डिसाइड करें कि मुझे करोजल फॉर्मेट पे मेरा क्रिएटिव्स होगा, यानी अलग-अलग टाइप के क्रिएटिव्स डालूंगा, 5-7 डिफरेंट डिफरेंट फोटो में डालूंगा, इमेज डालूंगा, या फिर इमेज और वीडियो डालेंगे, या आप यहाँ पे डिसाइड करें। मेरा हमेशा के फेवरेट रहता है क्राउजल, जिसमें मैं 5 6 7 अप टू 10 हम डाल सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे अब आपका जो क्रिएटिव्स है उसको आप अपलोड करें। क्रिएटिव्स अपलोड करने के बाद यहाँ पे जो प्राइमरी टेक्स्ट है chat with us on WhatsApp, वो जैसा है ऐसे रहने दे। क्रिएटिव्स में आप आपका हेडलाइंस आप रख सकते हैं, कॉल टू एक्शन में ये send message as it is आप रख सकते हैं। तो ये सब हो जाने के बाद जो है, ये सारे चीज़ को आप कंप्लीट करने के बाद, ये सारी चीज़ को आप कंप्लीट करने के बाद सिंपल यहाँ पे आपको पब्लिश कर देना है। मैं ऐड को इन डिटेल्स में एक्सप्लेन इसके लिए नहीं किया क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों को ऐड कैसे रन करना है वो आता है, लेकिन स्ट्रेटेजी समझना जरूरी है। आपको स्ट्रेटेजी आप समझोगे तभी जाकर आप ऐड को आप राइट तरीके में कर पाओगे। ऐड आपका राइटली प्लेस होगा, ठीक से लोगों को दिखेगा, तो आप और आपका ऐड से बहुत अच्छे रिजल्ट जनरेट होंगे। सो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आप फेसबुक में और इंस्टाग्राम में कोई रेस्टोरेंट या कैफे के लिए अगर आप ऐड रन करना चाहते हैं तो आपका ऐड का स्ट्रेटेजी क्या होगा, क्रिएटिव्स कैसे होंगे, आपका ऐड में आप कॉल टू एक्शन क्या डिसाइड करेंगे, कैसे लोगों को दिखाएंगे, है ना। बहुत सारे चीज़ें हमने डिस्कस कर लिए। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है, क्या करना है आपको, लाइक्स करना है, कमेंट्स करना है, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें और ये नंबर पे मुझे व्हाट्सअप करें अगर आप ये सीट चाहते हैं, नहीं चाहते हैं तो मत व्हाट्सअप करें। और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। और इस टाइप के क्या और वीडियो चाहिए मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए, फिर मैं नेक्स्ट सीरीज में आपके लिए इस टाइप के और भी वीडियो में लाता रहूँगा। तो मुझे कमेंट्स में प्लीज़ सजेशंस देना, आपका सजेशंस को मैं सीरियसली लेता हूँ और उसमें वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगा। चलिए फिर मिलते हैं।